यह तो आपके आगे हैं यह आने वाले एंट्रेंस एक्जैम्स की प्रेपरेशन आप लाज्ट फाइव सिक्स मन्स से कर रहे हैं बट ठीक ठाक कर रहे हैं तो नाओ करेंट्ली वर इन प्रेशर की अब सेमेस्टर एक्जैम्स की तैयारी करें क्योंकि वह आपने पहले करनी आइस आए आई जी आए डियर यह सब एक साथ आपके उपर आ जाएगे ओके ऐसे में यह और फिलिंग प्रेशर की कैसे अपने टाइम को मैनेज करें कैसे सारी प्रेपरेशन को एक साथ लेकर चले कैसे सेल्फ डाउट को हैं ठीक है तो आम गोना टॉक अबाउट इच वन तो सबसे पहले बात करते हैं सेल्फ डाउट की ओके तो सबसे बड़ा डाउट इस पॉइंट पर जब आपकी प्रेपरेशन उतनी अच्छी नहीं है यूर थिंकिंग की क्या मैं ISI IIT इनके लायक भी हों की नहीं ठीक है बट डैस नॉट तो मेन कुश्य कोई भी कि six months पहले एक साल पहले इनके entrance exams crack करने के लिए नहीं होता लायक ठीक है that that's not the main question अभी आपके मन में चोटा सा yes आ रहा है और एक बड़ा सा no आ रहा है कि नहीं थोड़ा उपर-उपर से मन में आ रहा है कि हां मैं कर लूँगा मैं अपनी क्लास का topper हूँ या मैं तो बहुत hard working हूँ मेरा तो हो जाएगा okay बट अंदर ही अंदर एक बड़ा सा no आ रहा है आप आस-पास और लोगों को देख रहे हूँ अपने coaching में दूसरे students के marks देख रहे हूँ जो अच्छा score कर रहे है टेस्ट में ठीक है तो बड़ा सा no आ रहा है आपके मन में ठीक है but that is not the main question main question is कि क्या आप अगले 2-4 months में इन entrance exams को crack करने के लायब हो जाओगे that's the main question now ठीक है self-doubt को kill करने के लिए दो चीज़े चाहिए एक आपके मन में ये आ जाए कि हाँ अभी मेरे पास time है है जैसे आपको यह पता लगता है कि हां मेरे पास time है आपके अंदर automatically confidence आजाता है कि time है तो हम कर सकते हैं तो आप मान कर चलो फॉर नहां हो कि आपके पास है time और at least यह CUET जैसा entrance exam जिसमें इतने जारा technical questions नहीं आते हैं यह तो आप definitely 2-4 months में कर सकते हो ठीक है enough time है आपके प हैं अपने आपको समझाना है कि time है अब आपको बस hard work increase करने की जुरूरत है दूसरी बात self-doubt आपको होता है जब आप comparison करते हो की सीट्स तो limited है बाकी लोग मेरे से जाद बैटर करेंगे तो understand this thing अपने आप से पूछो कि self-doubt जो आपको हो रहा है am I the only one यह चीज सिर्फ आपके साथ हो रही है सिर्फ आपको under confidence feel हो रहा है या बाकियों को भी हो रहा होगा obviously बाकियों को भी हो रहा होगा maximum out of all the aspirants 80% से ज़्यादा यह जो एंटर्स एक्जाम देने वारे लोग है वो थर्ड एर के ही ठीक है वो college में ही होते हैं बहुत कम students होते हैं जो अपना second या third attempt दे रहे होते हैं तो 80% students are first timers तो उनको भी अपने assignments handle करने उनको भी अपने semester exams handle करने उन्हें भी self doubt हो रहा है तो ऐसे में इस situation में आपको आगे निकलने के लिए opportunity मिलती है जो कि है semester exams जब बाकि लोग अपना पूरा time सिर्फ semester exams पे लगा रहे हैं आप अपना time बचा सकते हूँ और उसे लगा सकते हूँ एंट्रेंस में ठीक है विकर्स ओनेट्ली अडिस पॉइंट सेमेश्टर एग्जाम उतरे मैंटर नहीं करते हैं जितना कि आपके एंट्रेंस को आप जब टाइम दोगे वो मैंटर करेगा पहले डी एसी में मेरिट का सिस्टम था कि डी यू स्टुरेंट्स अगर अच्छा स्कोर करेंगे तो उनको डारेक्ट रिजर्व सीट से उनके पास बटाव ऐसा नहीं है ठीक है दिर इस नो परसेंटेज बेस्ट कॉलिज समेश्टर बेश समेश्टर परसेंटेज बेश्ट मेरिट रिजर्वेशन ठीक है सबको सीवीटी का एक्जाम देना है डी एसी के लिए जेनियू के लिए ठीक है तो ऐसे में दिर इस नो पॉइंट कि आप कम्प्लीट टाइम सेमेश्टर को दो ओके एंड इसके अ में देर अराउंड टू फिफिटी सीट्स के रफ एस्टीमेट है नॉट अच्छी जगा है फ्रॉम प्लेस्मेंट सो पॉइंट ऑव यहां पर सीट्स है गोकले में वन फिफ्टी से जादा सीट्स है ठीक है जेनियू के दो डिपार्समेंट मिला करके अराउंट नाइन्टी के अराउंड सीट्स है तो यू कन क्लियरली सीट्स काफी अवेलेबल है अगर आप आया एफ्टी को भी अच्छा समझते हो तो वहां पर भी 90 के अराउंड सीट्स है ओके नाइन्टी प्लस ही होंगी दो कैंपस को मिला करके ठीक है तो ऐसे में सीट्स काफी है अगर आप सिर्फ टॉप इल्टी ट्यूट्स को देखो यहां पर टू फिफ्टी सीट्स फिफ्टी सीट्स आईजी आइडियर में 300 तो यही होगी इसाई में 20 मान कर चलते हैं ठीक है 320 जे एन्यू में 90 फोर टैन तो यहीं पर हो गई है यह दीजार्द फोर में इल्टी ट् किया बात करो तो वहीं पर 10 परसेंट से जादा एस्पिरेंट्स का एड्मिशन हो जाएगा तो अंडिस्टेंड इस तिंग कॉंपेटिशन इतना जादा यहां पर नहीं होता है ऑल यू नेट टू इस कि बाकियों से थोड़ा सा बैटर करना ठीक है अगर अगर आब ही आप समझ रही हो कि आपका स्कूर सेवेंटी परसेंट के आज पास आएगा एंटरेंस एक्जाम में थोड़ा सा बैटर करोगे खुद को सेवेंटी से सेवेंटी फाइफ तक ले जाओगे आप इसी पांच परसेंट के बीच में बहुत सारे स्टूडेंट्स को पीड़ के आगे किसी का हुआ और किसी का नहीं हुआ उन दोनों के बीच में मार्क सिर्फ और सिर्फ फोर टू फाइफ मार्क का डिफरेंस रह जाता है तो वही आपको कवर करना है तो ऐसे में ऑल्वेज अवोईड रेंडम स्टड़ी ठीक है वट डू आ मीन बाई रेंडम स्टड़ी उसने एक QOSTION बेज़ दिया और आपको कहा की मेरा तो A रहा है तरा क्या रहा है आपने उस QOSTION को SOLU करा आपने का मेरा तो B आ रहा है ठीक है आपने उससे पुछा आंसर की है वो कह रहा आँसर तो मुझे पता नहीं वो गिवन नहीं है फिर आप लोगों ने दोनों ने मिल क किसी तीसरे के बहुत भी भेज़ा और वो कह रहा है कि नी मेरा तो स्री आ रहा है ओके एंड दन यू बहुत आ लाए कि चलो इसको तो कुछ नहीं आता किसी और को पकड़ते हैं फिर आप प्रोफेसर को भेज रहे हो किसी ग्रूप में भेज रहे हो टेलिग्राम के किसी ग्रूप में भेज रहे हो पूरा दिन फॉलो अप कर रहे हो ओके ऐसा करते करते चलो शॉरिटी हो गई कि आपका दियावा आंसर सही था किसी ने आपको बता दिया लेकिन इस पूरे प्रोसेस में लेट से आपके लगए फोर टू शिक साथ आप सुबा से लेकर शाम तक रेंडम लीच कर रहे हो इस कोशन का इस कोशन का फॉलो अप ले रहे हो तो तो इस इस ती वर्ज तिंग आप अपना टोटली टाइम वेल्ट कर रहे हो किसी से रैंडम कोशन लेना जिसके आपके पास आंसर की नहीं एटली टेक धनकी ओफिशल आंसर की नहीं है उस कोशन के साथ डील करना यूजलेस है मत नहीं करना चाहिए यह आपका टाइम बेज बेस करता है ठेक है आपके पास अलरेडी पात Ilka कोशन आविलेबल है है ओके सीड़ में स्टाड़ेजी इस आपके पास लगबग है तू थाउजन कोश्चन से हैं किसी भी एंटरेंस एक्जैम में अगर हंड्रेड कोश्चन होते हैं उसमें से सिर्फ गुष्चन से एक्ज़र डिफिकल्ट है ठीक है डिफिकल्ट कोश्चन सिर्फ और सिर्फ 1020 परसेंट ओके एंड सेम तिंग गोज इन यह जो आपके पास टोटल 2000 कोश्चन से पास्ट यर कोश्चन पास्ट यर कोश्चन कोशन आंसर कीज ठीक है इसके अलावा रेंडम कोशन्स पे करना इसा यूजलेस तिंग अल्रेडी इतना बड़ा पूल अच्छे कोशन्स जो एक्चुल में आते हैं ज्यादा पैटन में चेंज नहीं होता है हलका फुलका चेंज होता है ठीक है जो टॉपिक्स वो टेस्ट कर रहे ह चार में आज भी वही टॉपिक टेस्ट कर रहे हैं लेवल उपर नीचे चलता रहेगा टॉपिक्स वही रहते हैं इन कोशन को आपको करना है तो अगर इस किसी एक कोशन पेपर में 20 परसंट कोशन्स डिफिकल्ट होते हैं सेम तिंग गोज है इन 2000 कोश्टिंस में भी 400 कोश्टिंस डिफिकल्ट हैं ॉके यह थैं 400 कोश्टिंस स्थ इसमें इन 400 कोश्टिंस में आपके पास ओड़ अबदी इस 2000 1600 average questions है easy bc के अंदर है average bc के अंदर 400 difficult questions है तो why would you waste time like this on a single question आपने सुभा एक single difficult question pick किया और शाम तक उस पर लगे रहे क्या it is is it a good strategy अगर आप 2 to 4 hours लगा करके इस difficult में से एक question कर रहे हो that is a totally a bad strategy see now what you should be actually doing okay I'm now gonna first talk about the revision strategy see तो अभी आपका semester exam और अपको दोनों के साथ में preparation करनी है okay so firstly you need to get extra time कि अभी आप करोगे कैसे तो जो आप time waste कर रहे हो वो हो रहा है एक तो इन screens पर आप Instagram की real scroll कर रहे हो YouTube की shots continuously scroll कर रहे हो okay आप start करते हो किसी अच्छे lecture से आप YouTube पर कोई lecture देख रहे हो उसके बाद आप कोई let's say कोई question कर रहे तो उसका solution दून रहे हो दून्टे दून्टे आप इन चीजों में लग गए ठीक है और यहीं पर आपका 2-3 hours यह गए ओके और यह average time है बहुत सारे students easily 3-5 hours भी waste कर देते ओके तो या फिर आपने बस थोड़ी दिर पढ़ाई करी है और यह लेगी बहुत नहीं बहुत pressure है मुझे entertainment की दूरत है बहुत जरूरी हो गया तो आपको अपने entertainment का source change करना पढ़ेगा आज के time में जहां आपकी complete पढ़ाई screens पर हो रही है आप PDF से के थूरू पढ़ रहे हूँ आप video lectures देख रहे हूँ सब कुछ screen पर हो रहा है अगर आपका entertainment का source भी screen ही है तो entertainment के sources में होना चाहिए आपका walking आप धग गए हो चत पर जाओ थोड़ी दिर वाक करो किसी friend को phone call लगा लो जिसके same goals है उसके साथ आप discussion कर सकते हो हसी मजाग कर सकते हो किसी sports activity में लग जाओ ठीक है maybe call a friend and badminton खिलते हैं whatever it's visible at that time तो कुछ इस तरीक है कि entertainment के source होने चाहिए these should be as minimum as possible तो अपना entertainment का source change करो if you are sleeping like 8 to 9 hours 6 to 7 hours होना चाहिए if you are sleeping 8 hours 7 करो तो 6 to 7 hours is optimum for a student ठीक है इस से कम नहीं करना चाहिए otherwise you will not be able to focus तो try reducing your sleep time by half an hour और उसको आप लगा होगे ठीक है तो अब वो पढ़ाई करनी कैसी है अब तो अब कोई नया topic pick करना would be useless कोई भी नया time कोई भी नया question कोई नया topic अब पढ़ना अभी नहीं पढ़ पाऊगे semester exam चल रहे है जो आप कर चुके हो उसको revise करना में जरूरी है पर revise करना यह नहीं होता entrance crack करने के लिए सबसे जरूरी चीज़ है problem solving do as many problems as possible problem solving is the key to crack MA economics entrance exams तो क्या करना है strategy शुरू होगी आपकी रात से रात को मान लो आपने decide किया कि आपको करने है monopoly revise इसके लिए आप क्या करोगे 10 to 15 questions निकालो dhc की pdf निकाली उसमें search किया आपने keywords आपने लिखा monopoly monopoly साही 5-6 आपको result मिले उन questions के screenshot लिए document में paste कर दी ओके इसके अलावा आपको answer की साथ साथ डाउनलोड करते रहे और mark कर लेना कि कौन से question की क्या answer ठीक है monopoly सर्च किया monopolist सर्च किया discrimination सर्च किया इस टाइप के 3-4 keywords आप सर्च करोगे और उन questions को निकाल करके उसका document create करोगे ठीक है? So that's the first thing now you have those 10 to 15 questions अब अगले दिन सुबह उटके या जब भी आपको करना है you will be doing these 10 to 15 questions जितना भी आपका past time है उसमें तो suppose इसमें से आप से सिर्फ let's say 8 to 10 questions हुए है 15 questions नहीं हुए है ठीक है? Out of this 15 you have done only you are able to do only 8 questions ओके आपने कर लिया 8 questions आपके पास बच गए है 7 questions ठीक है? now next day अब ये नहीं कि आप उन बच्चे वे 7 questions को ले के परेशान हो रहे है उसका कोई फाइद नहीं है ठीक है that is of no use now next day आपका टार्गेट है let's say perfect competition आपने इसके let's say 10 to 15 questions pick up करे from any source okay best sources are books and PYQs पार्ट टेर कोशिंट पेपर्स ओके ठीक है तो ये आप मेली पिक अप कर सकते हूं नाव अब आपके पास जो नया टार्गेट है that is 15 questions perfect competition के और 7 questions monopoly के बच्चे होगे ओके नाव लेट से यहां से आपने कर लिए 9 questions और यहां से आपके अब हो गए 2 questions ठीक है तो यहां इस दिन आपने 11 questions कर लिए ठीक है अब next day आप नया टार्गेट बना रहे हो let's say आप लेट से अप लेट से मैक्रोइकनोमी से अपने आयस आलिम्पिक कर लिया अब उसमें 6 questions अभी बचे हैं आपके perfect competition के 7 questions में से दो होगे तो 5 questions बचे हैं आपके monopoly के आप उन्हें अप ट्राय करोगे okay so that's how basically आप इन कि जो 2000 questions है जिसमें 1600 easy है और 400 mainly difficult है keep on going ठीक है आपको इसे धीरे धीरे finish करते वे जाना है okay आप इस 400 में तो इस strategy से कोशिश करो कि in 1600 में से आप 1300 cross कर जाओ by the end of your preparation और in 400 में से आप 15200 questions तक पहुंच जाओ ठीक है ये और ये बात हमेशा याद रखना है ऐसा नहीं है कि आपने difficult question कर लिया तो easy तो होई जाएगा ऐसा नहीं होता है concept का problem solving technique का ये जो overlap है इतना ही है difficult questions के pool में और easy questions के pool में अगर आप difficult के पीछे लगे हुए हो तो इतना ही overlap है difficult करने का मतलब ये नहीं है कि easy question आपसे होने लग जाएंगे दोनों की अपनी अलग strategy है अपना तरीक है अपने concepts हैं तो सिर्फ difficult question के पीछे लगने से अपना time waste नहीं करना है ठीके दोनों जरूरी है और even easy questions जादा जरूरी है क्योंकि 80% questions average questions ही है तो अब अगर आपको कोई रोज अपना doubt को भीज रहा है doesn't mean कि आप सुबह से लेके शाम तक दूसरों के doubt solve कर रहे हैं don't do that help करना अच्छी बात है but don't overdo that okay ना यह आपके लिए अच्छा है ना उसके लिए अच्छा है वह सारे questions आप से करवा रहा है तो उसका तो वैसे भी करते थे आप सुबह से लेके शाम तक दूसरों के 4-6 questions doubt solve कर रहे हो बिना answer की वाले questions पर time wait कर रहे हो okay उसी 4-6 hours में जो आप उसके 5-6 questions कर रहे हो इतने में आप easily 20-25 easy questions कर सकते थी और हुए आपके सिर्फ 5-6 difficult question ओके तो यह बहुत ही गलत strategy आपके लिए ठीक है यूशूड है टाइम की लटसे आप एक दिन में सिर्फ 2 hours spend करोगे दूसरों के doubts या दूसरों की चीज़े देखने में okay मेबी आप एक time setup करोगे 6-8 पीम आप दूसरों के doubts देख लोगे उसके of moving on आपने questions करें 15 questions का target बनाया था 15 questions का pool है आपके पास आप सिर्फ 10 कर पाई हो पांच नहीं हो रहें अब आप उसके पीछे पागल नहीं होना है आपको strategy of moving on is the best strategy move on okay 15 questions है 10 कर लिए 5 बच गे 9 problem अगले दिन फिर से 10-15 questions का pool बनाया इसे उसमें include रखा हुए यहाँ पर 10-11 हो गए 4 नहीं होए carry forward करते जो okay target is उस 2000 questions में धीरे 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 आगे बढ़ना है उन 400 questions को के पीछे नहीं पड़े रहे हैं ठीक है यह 400 questions आपको definitely कभी न कभी automatically मिल जाएंगे कैसे क्योंकि इनके बारे मेरे सब बात कर रहे है यूट्यूब पर वीडियो वीडियो इनी questions के उपर है WhatsApp ग्रूप पर टाइग्रांट ग्रूप पर discussion इन्हीं के उपर है आप simply अपने 1600 questions पूरे करते चले जाओ थोड़े थोड़े इन फॉरें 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 करते जाओ अल्टीमेटली यह जो 400 है यह आपको यूट्यूब डिसकॉशन ग्रूप पर अपने बाद में मिल जाएंगे बाकि लोगों को लगा रहने तो इन 400 पर आप फोकस करो पहले 1600 खतम करने पर और धीरे-धीरे दिएपर करने क्यूंकि पेपर में 80% questions, average questions. okay. I hope you got this. And this is a lot. Why? If you are, if you need any additional help, then we have started a CUT crash course. Okay. So this as you know, key is bar CUT exam March, March 2024, 24 में एंटर जएम में तरिएर जएम में, विचे जए जर्ट बेन एवाफ मन्स अवेशे लेशे जए जो मार्च एंड के आस पास होना चाहिये एक्जएंग, तो वियव लॉट दिस और जॉट इस कोर्स and here are the details. So, it is a crash course, but it covers the whole syllabus of CUT for Part A there will be a lot of practice material and as you can see we had 19 DSC and 18 JNU selections in 2023 okay so is page-car link description box if you want to join this code and you can visit this page to more more details and you can also watch demo lectures here okay and if you're interested then you can fill this form up or you can contact me and my number is also in the description box thank you